अनिल विज साहब की बात दुष्यंत चौटाला जी और दुष्यंत चौटाला जी की बात अनिल विज साहब नहीं मानते। अनिल विज साहब की बात मुख्यमंत्री नहीं मानते। मुख्यमंत्री और अनिल विज साहब की बात ADGP लॉ ऑर्डर नहीं मानते। और आखिर में क्या हो रहा है? शराब तस्करी कांड का जुम्मेवार कौन है, इसका किसी को मालूम ही नहीं। हरियाणा सरकार में एडमिनिस्ट्रेटिव और पॉलिसी पैरालिसिस है। आप उदाहरण देखिए, उप मुख्यमंत्री श्री दुष्यंत चौटाला ये कहते हैं कि सोनीपत शराब तस्करी कांड की जाँच के लिए उन्होंने गृह मंत्री श्री अनिल विज को लिखा है। गृह मंत्री श्री अनिल विज सामने आकर कहते हैं कि श्री दुष्यंत चौटाला ने इस बारे उनसे कोई बात की ही नहीं। दोनों में से कौन झूठ बोल रहा है? गृह मंत्री श्री अनिल विज बाकायदा चार दिन पहले पत्र लिखकर मुख्यमंत्री को एक SIT बनाने की सिफारिश करते हैं और तीन उसके मुखिया का नाम चिन्हित करते हैं। कहते हैं कि या अशोक खेमका आईएएस अधिकारी, या संजीव कौशल आईएएस अधिकारी, या टीसी गुप्ता आईएएस अधिकारी के नेतृत्व में पुलिस और प्रशासनिक अधिकारियों के नेतृत्व में इस SIT का गठन किया जाए। चार दिन से वो रिक्वेस्ट मुख्यमंत्री खट्टर साहब के पास पेंडिंग है, पर ADGP लॉ एंड ऑर्डर गृह मंत्री को भी दरकिनार कर, मुख्यमंत्री को भी दरकिनार कर, SP रोहतक की अध्यक्षता में एक SIT बना देते हैं। तीन बातें इस सोनीपत शराब कांड में बड़ी सामने उभर कर आई हैं। पहला, आरोपी के तार सीधे हरियाणा के सचिवालय में बैठे बड़े-बड़े अधिकारियों और राजनीतिज्ञों से जुड़े हुए हैं, ये आज के सब समाचार पत्रों में छपा है। दूसरा, हालाँकि उस SIT ने जो SP की अध्यक्षता में बनी है, क्या वो बड़े सचिवालय में बैठे अधिकारियों जो उनसे रैंक में बड़े हैं या राजनीतिज्ञों की जाँच कर सकती है? क्या कांस्टेबल SP की जांच कर सकता है? आप बताइए। तीसरा, ढाई बजे वो SIT आरोपी के घर पर छापा मारती है, पर वो कौन लोग हैं जो सरकार या सरकार से बाहर बैठे हैं जो आरोपी को पहले से ही सूचित कर देते हैं और आरोपी रात के ढाई बजे भाग जाता है। और चौथा, अब ये सामने आया है कि शराब तस्करी कांड में जिन लोगों पर एफआईआर पहले दर्ज हुई थी, उन्हीं के गोदाम में ये पकड़ी गई शराब सोनीपत में रखी गई थी।
यानी आपने बिल्ली को दूध की रखवाली बनाया हुआ था। इसके लिए सरकार में बैठे कौन लोग थे जो इन शराब तस्करों और चोरों को संरक्षण दे रहे थे? अनिल विज साहब की बात दुष्यंत चौटाला जी और दुष्यंत चौटाला जी की बात अनिल विज साहब नहीं मानते। अनिल विज साहब की बात मुख्यमंत्री नहीं मानते। मुख्यमंत्री और अनिल विज साहब की बात ADGP लॉ ऑर्डर नहीं मानते। और आखिर में क्या हो रहा है? शराब तस्करी कांड का जुम्मेवार कौन है, इसका किसी को मालूम ही नहीं। ये है खट्टर अजी अजब खट्टर सरकार की गजब कहानी, जहां जो कानून को तोड़ते हैं वो संरक्षक बने बैठे हैं और कानून की रक्षा करने वाले पंगु बन गए।